विद्धार्थी की जीवन में भी दो प्रकार के उत्वरे रखोते हैं 2008 की परिक्षा में अंतिम रूप से चाइनित नहीं होने पर मुझे तीसे ने कहा कि तू तो केवी की नोकरी से संतोश कर ले यारेस बनना तेरे बसकी बात नहीं है तो एक दूसरे मित्र ने कहा कि गिरको कर रे कंथडा हिरण कशो घी खाए आख चरे और पून भगे घोड़ा श्यूं आगो जाए कि हिम्मत कर हुमकार भर हिरण कौन सा घी खाता है लेकिन घोड़ों से आगे जाता है एक था उस्प्रेरण और दूसरा था दूस्प्रेरण दूस्प्रेरण ना स्वें करे ना दूसरों के दूस्प्रेरण का शिकार हो अपने मुकाम अपने उसूल खुद ताई करे और हर बार लोगों की अपेक्शाओ पर खरा उतरने की कोशिश ना करे एक बार रात के समय एक दुकानदार बंद करने ही वाला था कि एक कुट्टा उसके पास में आया कुट्टे के मुँ में थेली थी और उसमें कुछ समान की लिष्ट थी दुकानदार में थेले ली उसमें समान डाला बाकी पैसे डाले और सामने रख दी कुट्टे ने थेले मूँ में उठाई और चल दिया दुकानदार से रहा नहीं गया वा आश्चर ये चकीत होकर कुट्टे के पीछे पीछे गया ये जानने के लिए कि इतने समझदार कुट्टे का मालिक कौन है कुट्टा कुछ देर बस स्टोप पर खड़ा रहा बस आई उसमें चड़ गया कंड़क्टर पास आती ही उसने गर्दन आगे कुछ पैसे और घर का पता था कंड़क्टर ने उसे टिकर दे दी बाकी पैसे बेल्ट में वापस रख दिये जो ही अपना स्टोप नजदी काया कुट्टा बस में आगे की तरफ आ गया और पूछ लाकर इशारा किया बस रुगने पर कुट्टा उतर गया और आगे चल दिया दुकांदार भी उसके पीछे पीछे चला कुट्टे ने अपने पेर से दो-थीन बार बाइतर ढemmentन्रीण और निकल कर आया मालिक बहुए कि आप सूच रहाए कि मालिक भी सूच्रह था उसनों पूचा इसका deputy ने कहां बद्तमीज से बद्तमीज सब्रमार करती चाल फिले कि नहीं सकता था घड़ा गहीं का मिक्रत जीवाई की सच्चाई भी यही है लोगों से लोगों की आपसे अपेक्षाओं का कोई अंत नहीं है जरा सा आप चुके कि आप में बुराईया निगाल देंगे पिछली सारी अच्छाईयों को भूल जाएंगे इसलिए आप तो बस अपना कर तब भी कर्म करें आगे बहुत सी कठिनाईया है माजी तेरी कश्टी के तलबदार बहुत है माजी तेरी कश्टी के तलबदार बहुत है इस पार कुछ मगर उस पार बहुत है जिस शहर में खोली है तूने सीशे की दुकान उस शहर में पत्थर के खरिदार बहुत है लेकि पिर क्यों न चाशनी में डूब कर जिन्दगी का मजा लिया जाए। मैरे कहने का मतलब इतना ही है कि अपनी महनत को सफलता के मुकाम तक पहुचाईए। अपना संबल खुद बनिये अपनी तारीफ खुद करिये बुराई करने के लिए तो पूरा जवाना बैठा है। जिन लोगों की नजरों में बुरे हैं आप कहते हुने कि मैं नित्रदान कर सकते हैं। अपने आसपास के परिवेश में केवल उन्हीं कत्वों को प्रविष्ट होने की अनुमती दें। जो सकारातमक हो। विचारातमक हो। बोधातमक हो साही दिशा देने वाले हो। अन्यता आपके मस्तिश्क में प्रोध इर्शा और द्वेश के रासाइनिक दुष्प्रभाव दिखने लगेंगे जो आपकी सोने की ठाले में पीतल की मेख जैसे आशोबनी ये लगी तो अन्तिश्क